Alwar के राजगढ़ में मंदिरों पर चलाए गए बुलडोजर का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। BJP गहलोत सरकार को जिम्मेदार ठहरा रही है तो राज्य सरकार का दावा है कि फैसला BJP के बोर्ड का था। राज्य सरकार को तो इसकी जानकारी भी नहीं थी कि पुराने मंदिर को गिराने की तैयारी की गई है। सरकार ने मामले में राजगढ़ नगर पालिका को नोटिस जारी किया है, जिस पर BJP का कब्जा है। मंदिर मामले में चल रही राजनीति के बीच आज BJP और उसके करीबी हिंदू संगठनों ने रैली निकाली और गहलोत सरकार को ही जिम्मेदार ठहरा दिया।
17 अप्रैल को Alwar के राजगढ़ में नगर पालिका ने मास्टर प्लान के नाम पर सौ निर्माण कार्य ढहा दिए थे, जिसमें मकान, दुकानों के अलावा तीन मंदिर भी थे, जिसमें से एक मंदिर करीब 300 साल पुराना बताया गया है। मंदिरों के गिरने का वीडियो Social Media पर वायरल हुआ तो इसे लेकर राजनीति तेज हो गई। BJP ने राज्य की गहलोत सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि गहलोत सरकार औरंगज़ेब की नीति पर चल रही है, लेकिन कांग्रेस ने भी BJP के आरोपों पर तुरंत पलटवार करते हुए साफ कर दिया कि मंदिर गिराने के मामले में राज्य सरकार का कोई हाथ नहीं है। इसका प्रस्ताव राजगढ़ नगर पालिका परिषद ने पास किया था, जिसमें 34 में से 32 पार्षद BJP के हैं। BJP के बोर्ड ने ही मंदिरों के खिलाफ कार्रवाई का प्रस्ताव पास किया है और अब अपनी गलती के लिए राज्य सरकार पर दोष मढ़ रही है। गहलोत सरकार ने मंदिर पर की गई कार्यवाही को लेकर राजगढ़ नगर पालिका को नोटिस भी भेजा है। सरकार अतिक्रमण की कार्यवाही में शामिल तीन अधिकारियों को सस्पेंड कर चुकी है, जिसमें राजगढ़ के एसडीएम केशव मीणा और नगर पालिका के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनवारी लाल मीणा का नाम भी शामिल है। गहलोत सरकार एक्शन मोड में दिख रही है तो BJP इसे पूरी तरह से सांप्रदायिक रंग देने में जुट गई है। BJP मामले को धार्मिक रंग देते हुए अपनी गलती पर पर्दा डालने में जुटी हुई है। आज राजगढ़ BJP और उसके करीबी हिंदू संगठनों ने आक्रोश मार्च निकाला और एक बार फिर मंदिर गिराने की घटना के लिए गहलोत सरकार को जिम्मेदार बता दिया। हिंदू संगठन रैली निकालते हुए कलेक्ट्रेट पहुँचे, जहाँ उन्होंने प्रदर्शन किया। BJP नेता राज्य सरकार पर तो आरोप लगा रहे हैं, लेकिन इस बोर्ड पर सवाल करने से बच रहे हैं जिसने मंदिर गिराने का प्रस्ताव पास किया था। db live ki report.